सुन, मैं तुझे दो आप्शन दे रहा हूं, या तो शेर मेरे नाम कर या मेरा कर्जा वापिस कर. इस शेर कर सिर्फ 10 परसंट बेज कर सारा कर्जा उतार दूगा. ऐसा है क्या, लगता है तो एग्रिमेंट बूल गया, मेरी पर्मिशन के बिना तुझ एक शेर भी नहीं प्याच सकता हूं, और बन इसका सगा. मैंने तुझ पर भरोसा किया और तुमुझे ही धोका दे रहा है। खुद के बाप को धोका देने वाला मुझे धोके बाज कह रहा है। अरे पवलेक, बजाओ ताली, मामु ने गंदय मुझे क्या बढ़िया बाद बोली है। आजा, हग दूँ, तू तो शुरू से अपने विलेन के केरेक्टर में सेट है, मगर इस पल्टी बाज ने अपना केरेक्टर लूस कर दिया। जब तक यह सारे शेयर मेरे नाम पर नहीं कर देता, तब तक मारो इसे। और अगर कोई बीच में आता है, तो उसे अभी नहीं छोड़ना है। यह ममू, यह चिटिंग है। तू शेयर लिया रिक्षिका फेर ले, तुम लोगों के आपस का माम लाए। हम इसमें क्युटांगण आने लगे। मतलब तू बीच में नहीं आएगा ना? सब्वाल ही नहीं। पक्का नहीं आएगा ना? तुरी मा की कसम। तुलाई शुरू कर। क्या हो गया ब्राता श्री? भूल गया इसने क्या वचंद दिये थे? क्या मुझे किसी के जरूरत नहीं है? और छाथी ढोक के बोला था तो इसे अपनी बार पिट्टे के रहने दो नहीं है? जबान की भी तो कोई कीमत है भाई है हमारा अच्छा वा बेटा भाई है अब कसाई मैं तब भाई नहीं था जब मेरे उपर पुरा कंटेनर पठका था चैल पिचवट बीच में तब ही कोई आएगा जब बीचवाला भाई बुलाएगा तब तक इसकी कुटाई चिलेगी कर अाओ जब लुब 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 मैं वपर बीचश अच़ लुब लुब में बीच़ अरे अजे रुक जाओ भाईया पसे एक बार इसे दिल से अपने भाई को पुकारने दो फिर देखो मैं कैसे इन सब के बाप भाई करता हूँ क्यों मार खा रहा है ना तो तु वहां जा पाएगा और ना वो यहां आएगा साइन कर दे जान बज जाएगी तेरी मैंने अपनी फैमली से ज्यादा तुझ पर भरोसा किया था लेकिन तुन्हे असली रंग दिखाई दिया पता इतनी मार खाकर भी मैंने उसे क्यों नहीं बुलाया क्योंकि मेरे जिस्म से गिरने वाली खून की एक एक भूंद मेरे अपनों से मेरे कुनाहों की माफी मांग रही है सुन अगर मैंने अपने किसी भी भाई को आवाज दीना तो तेरा क्या हश रहोगा देखना चाहता है तो देख चोटे आजा मरा इसको अगर सुन जहाँ अगर हाईाई हुआ